तो हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि आप लोगों को पता है CA intermediate and CA final May 2024 का रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है 11 जुलाई 2024 को। रिजल्ट के लिए आप सभी को ऑल the best, सबका रिजल्ट बहुत अच्छा है, भगवान कृष्ण का आशीर्वाद आप सब पे बना रहे। अब जो बच्चों को डाउट आ रहा है, क्या रिजल्ट डिक्लेयर होने से पहले 11 जुलाई से पहले क्या हम लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या? अगर हम लोग एग्जाम दिए हैं, डाउट आ रहा है, तो क्या फिल कर सकते हैं? जवाब है जी हाँ, फिल कर सकते हैं आज के डेट में। लेकिन अगर आप फिल कर लोगे, मिस्टेक क्या हो जाएगा, मान लेते हैं हमें डर लग रहा है कि ग्रुप वन मेरा क्लियर नहीं होगा या ग्रुप टू क्लियर नहीं होगा या बोथ ग्रुप क्लियर नहीं होगा, आप आज के डेट में एग्जाम फॉर्म फिल कर लोगे, लेकिन आप एग्जाम्पशन क्लेम कैसे करोगे? एग्जाम फॉर्म फिल करते समय रिक्वेस्ट कर रहे हैं, प्लीज ऐसा गलती मत करना। जब तक सीए इंटरमीडिएट का बच्चे, जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता है कोई एक ग्रुप का या बोथ ग्रुप का भी, आपको एग्जाम फॉर्म फिल कर नहीं करना है। आप एक ग्रुप का एग्जाम दियो या बोथ ग्रुप का एग्जाम दियो, कोई मैटर ही नहीं करता। आपको सितंबर के लिए एग्जाम फॉर्म फिल नहीं करना, थोड़ा सा इंतजार करना है। क्या हो जाएगा, 11 जुलाई 2024 को आप लोगों का रिजल्ट है। इतना दिन अब लगातार बच्चे का डाउट आ रहा है, एक ग्रुप का एग्जाम दिए, क्या दूसरे ग्रुप का फॉर्म फिल कर सकते, क्या डेट जा रहा है, क्या लास्ट डेट बचा हुआ है, 11 जुलाई को रिजल्ट आ जाएगा। एक ग्रुप का आप एग्जाम दिए वो पास कर जाओगे, अच्छी बात है, दूसरा ग्रुप का रिजल्ट के बाद फिल कर लेना। बात को समझो, कुछ ऐसा रीजन है क्योंकि करेक्शन विंडो के थ्रू आप एग्जाम्पशन क्लेम कर ही नहीं सकते, फिर दिक्कत हो जाएगा आपके साथ। आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहे हैं इंटरमीडिएट मई 2024 वालों बच्चों के लिए। हमें सिंपल एंड शॉर्ट ये समझना है, 11 जुलाई को रिजल्ट आएगा, रिजल्ट का इंतजार करेंगे, उसके बाद हमें आगे का डिसीजन लेना है, उससे पहले कुछ नहीं करना। यानी कि आखिरी डेट क्या है आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, क्या है एग्जाम फॉर्म फिल करने का आखिरी डेट, एग्जाम डेट भी आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। और हाँ, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर होगा और नोटिफिकेशन बिल को दबा लो कि रिजल्ट डिक्लेयर, नोटिफिकेशन आएगा, आप लोग चेक कर लेना। और साथ में रिजल्ट चेक करने का डायरेक्ट लिंक मैं शेयर कर दूंगा Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे। और हाँ, एक बार फिर से ऑल the best आप सभी को, और अच्छा रिजल्ट है।